नमस्कार दोस्तों, TPA insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे SBI general health insurance के बारे में। SBI general health insurance का कार्ड हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए, या SBI general health insurance की जो पॉलिसी है वो हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए। तो आज की वीडियो में डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे आप अपना जो है प्लान परचेज़ कर सकते हो, कैसे उसका इस्तेमाल अपना ट्रीटमेंट कराने में कर सकते हो, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को हॉस्पिटल के अंदर ट्रीटमेंट कराते हुए चाहिए और क्या-क्या आप लोगों को क्लेम अपना रिम्बर्स करते टाइम आप लोगों को सपोर्टिंग में लगाने होते हैं। सारा प्रोसेस आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। SBI general health insurance की पॉलिसी हम दो तरीके से परचेज़ कर सकते हैं। पहला ऑनलाइन, दूसरा किसी एजेंट से। ऑनलाइन जैसे ये पॉलिसी बाज़ार वगैरह की जो वेबसाइट होती है वहाँ से हम परचेज़ कर सकते हैं, या फिर SBI general की जो वेबसाइट है उस पर जाकर भी हम एक अच्छा सा प्लान परचेज़ कर सकते हैं, देख के समझ के सावधानी से, और एक अच्छी पॉलिसी अच्छे प्लान के साथ परचेज़ कर सकते हैं। दूसरा तरीका जो है पॉलिसी परचेज़ करने का वो है एजेंट। एजेंट हमें SBI बैंक के अंदर भी मिल जाएंगे और वैसे भी अगर हमारी कोई जानकारी में है या कोई रेफरेंस से कोई बताता है तो उससे भी हम अपना अच्छा सा प्लान परचेज़ कर सकते हैं। health insurance policy दो टाइप की होती है, SBI general हो या कोई और अदर हो। एक होती है इंडिविजुअल पॉलिसी, एक होती है कॉर्पोरेट पॉलिसी। इंडिविजुअल पॉलिसी क्या होती है कि वो पॉलिसी जो हम अपनी मर्ज़ी से परचेज़ करते हैं, अपनी सुविधा के हिसाब से अपना एक प्लान सेलेक्ट करते हैं, अपनी फैमिली की ज़रूरत के हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से एक ऐसा प्लान चूज़ करते हैं और पॉलिसी परचेज़ करते हैं जो हमें फ्यूचर में कोई मेडिकल इमरजेंसी के टाइम पे हमें हेल्प कर सके। और दूसरा होता है कॉर्पोरेट पॉलिसी। कॉर्पोरेट पॉलिसी होती है कि जब हम किसी प्राइवेट संस्था के अंदर या किसी कंपनी या किसी प्राइवेट बैंक के अंदर जॉब करते हैं तो वो संस्था हमारा health insurance कराती है, उसको कॉर्पोरेट पॉलिसी बोलती है। सबसे पहले मैं आप लोगों को इंडिविजुअल पॉलिसी के बारे में बता दे रहा हूँ। SBI general की इंडिविजुअल पॉलिसी जो आप परचेज़ करोगे उसको यूज करने के लिए आप लोगों को एक महीने का इंतज़ार करना पड़ेगा। उसको वन मंथ वेटिंग पीरियड बोलते हैं। एक महीने के बाद ही आप उसका इस्तेमाल अपना इलाज कराने में कर सकते हो, सिर्फ इंडिविजुअल पॉलिसी के अंदर। कॉर्पोरेट पॉलिसी के अंदर ऐसी कोई शर्त नहीं होती, जैसे ही आपकी पॉलिसी बन के आ गई है आप उसी दिन से उसका इस्तेमाल अपना ट्रीटमेंट कराने में कर सकते हो। इंडिविजुअल पॉलिसी के अंदर दो साल के बाद सर्जरी कवर होती है और धीरे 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 जितनी पॉलिसी पुरानी होती जाएगी उस, उसी हिसाब से उसके अंदर सुविधाएं ऐड होती चली जाएगी।
वन मंथ का वेटिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हमें ये देखना होता है कि हमारे नज़दीक में कौन-कौन से हॉस्पिटल ऐसे हैं जो अच्छे हैं और वहाँ पर हमारा SBI general का health insurance का कार्ड वहाँ पे चल जाए, जिससे हम अपना ट्रीटमेंट करा सकें। तो उसके लिए एक तो हमें कस्टमर केयर में बात करनी पड़ती है, वहाँ पे भी हमें पता लग जाता है कि कौन-कौन सा हॉस्पिटल हमारे नेटवर्क के अंदर है। दूसरा, हम SBI general की वेबसाइट पे जाके भी नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट चेक कर सकते हैं। उसके बाद हमें जो हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट कराना है वहाँ जाके हम अपना ट्रीटमेंट कैशलेस में करा सकते हैं। लेकिन अगर कोई इमरजेंसी है और नज़दीक में कोई हॉस्पिटल ऐसा है जो नॉन नेटवर्क है, मतलब जो SBI general से जुड़ा हुआ हॉस्पिटल नहीं है, तो वहाँ पे अगर हम अपना ट्रीटमेंट कराते हैं तो उस कंडीशन में हमें डिस्चार्ज के टाइम पे फाइनल बिल लेना होता है, डिस्चार्ज समरी लेनी होती है, मेडिसिन के बिल लेने होते हैं, लैब टेस्ट के बिल लेने होते हैं, या जितनी भी पेमेंट हमने की है सभी की रिसिप्ट लेनी होती है, उन सभी पे साइन स्टैम्प कराना होता है। सभी बिल्स पे और रिसिप्ट पे हॉस्पिटल के साइन स्टैम्प होने बहुत ज़रूरी हैं, वो कराने होते हैं। उस, उसके बाद ही हम रिम्बर्समेंट का claim form A, claim form B भर के सपोर्टिंग में दोनों बिल लगा के, मेडिसिन के भी फाइनल बिल और डिस्चार्ज समरी सारा कुछ लगा के उसके साथ सपोर्टिंग में और इंश्योरेंस कंपनी के पास भेज देते हैं। उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी आपके डॉक्यूमेंट्स को चेक करती है, उनको लगता है कि डॉक्यूमेंट्स सही है, ठीक है, तो वो पैसा आप लोगों के खाते में ट्रांसफ़र कर देती है आपका क्लेम पास होने के बाद। अगर उनको लगता है कि डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है तो वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स की क्वेरी लगाती है। उसके अंदर हमें क्वेरी का आंसर एक लिमिटेड टाइम के अंदर हमें करना होता है। उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी फिर से डॉक्यूमेंट्स का रिव्यू करती है और फिर उनको लगता है कि अब कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स हमें मिल गए हैं तो वो क्लेम को पास करके आपके खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर देती है। दूसरा एक चीज़ मैं बताने वाला हूँ कि मिनिमम हमें जो ट्रीटमेंट हमें कराना होता है हॉस्पिटल के अंदर वो 24 घंटे कम से कम रहना होता है हॉस्पिटल के अंदर, तो उस कंडीशन में ही हमारा health कार्ड चल पाएगा। अगर आपने ओपीडी का अलग से प्लान ले रखा है तो उसकी कंडीशन अलग हो जाती है। मैं आईपीडी के केस के बारे में बता रहा हूँ आप लोगों को। आईपीडी के केस में मिनिमम 24 घंटे आप लोगों को हॉस्पिटल के अंदर रहना पड़ेगा, तभी आपका कार्ड चल पाएगा। दूसरा, कैशलेस ट्रीटमेंट हमें कैसे मिलेगा? जब हम किसी नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे हमें ओपीडी के अंदर डॉक्टर को दिखाना होता है। डॉक्टर हमें बोलता है कि आपको एडमिट होने की ज़रूरत है, तो उसके बाद हमें हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं। एडमिट होते टाइम हमें हॉस्पिटल के अंदर TPA की एक टीम होती है, उनसे कांटेक्ट करना होता है, उनसे अपने पॉलिसी के डॉक्यूमेंट्स दिखाने होते हैं, पेशेंट की आईडी देनी होती है। वो एक प्री ऑथराइजेशन फॉर्म पे साइन कराते हैं, वहाँ साइन करने होते हैं हमें, और उसके बाद हमारा कैशलेस का जो प्रोसेस होता है वो स्टार्ट हो जाता है। हमें सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे सबमिट करने हैं, बाकी जो काम होता है हॉस्पिटल के अंदर जो TPA की टीम होती है वो सारा प्रोसेस खुद करती है। सभी डॉक्यूमेंट सबमिट कराने के बाद TPA के पास आपका कैशलेस ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाता है और 24 घंटे आप मिनिमम इलाज करा सकते हो और मैक्सिमम उसमें कोई लिमिट नहीं होती, लेकिन मिनिमम जो क्राइटेरिया होता है वो 24 घंटे का होता है।
तो आज की वीडियो मैंने आप लोगों को बताया है कि SBI general health insurance का कार्ड है वो हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं या पॉलिसी को कैसे हम यूज कर सकते हैं अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए। तो कंप्लीट प्रोसेस आज की वीडियो मैंने आप लोगों को समझा दिया है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है या कोई चीज़ आप लोगों को समझ में नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए, मैं आप लोगों को आंसर दूंगा। इसके अलावा आप लोगों के क्लेम में कोई क्वेरी है या health insurance से रिलेटेड कोई सवाल आप लोगों के मन में, वो भी आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। व्हाट्सएप पे लिख सकते हो, मेल में लिख सकते हो, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। जहां आप लिखोगे मैं वहीं पे आप लोगों को आंसर दूंगा। कोई मेरे चार्जेस नहीं है आंसर देने के। तो आप जो आप लोगों की क्वेरी है आप मुझसे मुझसे शेयर कीजिए, मैं आप लोगों को आंसर ज़रूर दूंगा। तो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।